तो दोस्तों, आप सभी जानते हो कि किसी भी व्यक्ति के लिए सबसे कठिन परिस्थिति तब होती है जब उस व्यक्ति का मुकाबला अपने ही किसी मित्र या फिर अपने ही किसी भाई के साथ होता है। और ऐसा ही हो रहा है भारत के साथ, और भारत का मुकाबला इस समय रशिया के साथ चल रहा है। यह रशिया वही रशिया है जिसके लिए भारत ने एक साल से पश्चिमी देशों के लाख दबाव के बावजूद रूस के साथ दोस्ती निभाई और रशिया और यूक्रेन की लड़ाई को लेकर आज तक रूस की आलोचना नहीं की। परंतु अब चंद्रमा के मिशन को लेकर रूस और भारत एक ही रेस में शामिल हो चुके हैं, जहां पर दोनों ही देशों में होड़ लगी है कि कौन पहले चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरेगा। दरअसल आप सभी को पता है कि भारत का चंद्रयान थ्री ऑलरेडी तेईस अगस्त को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला है। तो रशिया भी अभी हाल ही के दिनों में अपने लूना 25 मिशन के साथ चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला है और इसीलिए चंद्रमा के साउथ पोल तक पहुंचने के लिए रशिया और भारत के बीच में रेस स्टार्ट हो चुकी है और कौन पहले दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक लैंडिंग करेगा, इसको लेकर दोनों ही देशों के बीच में होड़ मच चुकी है। हालांकि रशिया का कहना है कि हमारा मिशन भारत के मिशन में किसी भी प्रकार का इंटरफेयर नहीं करेगा, चंद्रमा में पर्याप्त जगह है साउथ पोल के ऊपर उतरने के लिए और हमारा मिशन चंद्रयान थ्री के मार्ग में बाधा उत्पन्न किए बिना चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के ऊपर उतरेगा। और आप सभी को बता दूं कि यह होड़ इसलिए मची हुई है क्योंकि अभी तक कोई भी देश चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के ऊपर सफलतापूर्वक लैंडिंग नहीं कर पाया है। और चाहे रशिया हो या फिर हो भारत, जो भी सबसे पहले चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक लैंडिंग करेगा उसका नाम इतिहास में दर्ज किया जाएगा। और इसलिए रशिया ने अपने लूना 25 मिशन को ऐसे समय में लॉन्च किया है ताकि जब चंद्रयान थ्री चंद्रमा की सतह पर उतरने वाला हो तभी लूना 25 भी चंद्रमा की सतह पर उतरे। पर आप सभी की इस टॉपिक के अंदर क्या राय है और आप सभी को क्या लगता है कि इस रेस को किसको जीतना चाहिए, भारत को या फिर रशिया को, या फिर दोनों ही एक साथ इस रेस को जीतें ताकि हमारी दोस्ती इतिहास के पन्नों पर भी दर्ज हो जाए। कमेंट बॉक्स में इसके ऊपर अपनी राय अवश्य दीजिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।